अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं haider tv. दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि space में जाने वाले सबसे पहले पठान कौन थे? और क्या आपको पता है कि muslim astronauts space में नमाज कैसे पढ़ते हैं और जीरो ग्रेविटी में वुज़ू किस तरह किया जाता है? और क्या हुआ जब एक मुसलमान ने space से खाना काबा की वीडियो रिकॉर्ड की? वेल, आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के सबसे फेमस muslim astronauts के बारे में बताने जा रहा हूं। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। शेख मुजफ्फर शकूर। दोस्तों, शेख मुजफ्फर एक मुसलमान astronaut हैं जिनका ताल्लुक मलेशिया से है। ये मलेशिया के सबसे पहले ऐसे इंसान हैं जो इंटरनेशनल space स्टेशन में क्रू मेंबर के तौर पर गए हैं। अक्टूबर 2007 में ये एक रशियन space प्रोग्राम के तहत space में गए थे। शेख मुजफ्फर दुनिया के पहले मुसलमान हैं जिन्होंने space में जाकर नमाज अदा की और बाकायदा इसकी वीडियो भी रिकॉर्ड की। ये space में पांच टाइम नमाज अदा करते थे और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इन्होंने वीडियोस के जरिए ये भी बताया कि space में जीरो ग्रेविटी के बावजूद भी आप वुज़ू कैसे कर सकते हैं। इवन इन्होंने इंटरनेशनल space स्टेशन में तकबीर लगाकर बाकायदा अल्लाह का जिक्र भी किया और इसकी वीडियोस को अपने चैनल के ऊपर अपलोड किया। इसके अलावा ये space में हलाल फूड लेकर गए थे और मलेशिया के ट्रेडिशनल खाने को space में एंजॉय किया था। मुजफ्फर ने 10 दिन और 20 घंटे space स्टेशन में गुजारे और फिर अपनी टीम के साथ ज़मीन पर वापस आ गए। space एजेंसी के मुताबिक शेख मुजफ्फर ने space में जाकर कई एक्सपेरिमेंट किए जिनमें लिवर कैंसर ग्रोथ की रिसर्च भी शामिल थी। असल में ये astronaut होने के साथ साथ एक ऑर्थोपेडिक सर्जन भी हैं, इसलिए इन्होंने space में जाकर कई एक्सपेरिमेंट किए ताकि ज़मीन पर आकर उसकी रिसर्च की जा सके और कैंसर का इलाज हासिल हो सके। एनीवे, जो भी हो, space में जाकर नमाज जैसी सादत हासिल हो जाना इससे बड़ी चीज़ और क्या हो सकती है।
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
सुल्तान अल नियादी। दोस्तों, सुल्तान दुनिया के वो वाहिद मुसलमान astronaut हैं जो इस वक्त space में मौजूद हैं। ये यूएई के दूसरे ऐसे शख्स हैं जो इंटरनेशनल space स्टेशन पर गए हैं और करंटली ये space के अंदर ही मौजूद हैं। असल में सुल्तान अल नियादी space एक्स के साथ एक लॉन्ग टर्म space मिशन पर गए हुए हैं और ये अभी इंटरनेशनल space स्टेशन के अंदर ही रह रहे हैं। बेसिकली ये एक आईटी एक्सपर्ट और इंजीनियर थे। इन्होंने अपनी space ट्रेनिंग 2018।
में कंप्लीट की थी, जिसमें इन्होंने नवे कोर्सेज किए और इसके बाद नासा ने सुल्तान को स्पेस मिशन के लिए क्वालिफाई कर दिया था। आप बिलीव नहीं करेंगे कि सुल्तान दुनिया के वो पहले मुसलमान हैं जिन्होंने स्पेस में जाकर रमज़ान के रोज़े रखे हैं। रिसेंटली जो रमज़ान गुजरा है, इसके रोज़े सुल्तान ने स्पेस के अंदर ही रखे थे। आप बिलीव नहीं करेंगे कि रोज़े को इफ्तार करने के लिए ये अपने साथ खजूरें भी लेकर गए थे ताकि रमज़ान में सुन्नत को पूरा कर सके। रिसेंटली सुल्तान ने स्पेस से मक्का और मदीना की वीडियोस रिकॉर्ड की हैं और अपने सोशल मीडिया पर इन्होंने शेयर करके दुनिया को हैरान कर दिया है। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि ये रात का वक्त था, लेकिन रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना नूरानी है कि स्पेस से भी नजर आ रहा है और इवन मस्जिद हरम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सितारों की तरह चमक रहे हैं। एनीवे सुल्तान अल नियादी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर आए दिन स्पेस की वीडियोस अपलोड करते रहते हैं। ये सच में कमाल है।
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسمونه ال life support system اللي هو فيه الأكسجين وفيه معدات التبريد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ننتظرها كرواد فضاء على متن محطة فضاء الدولية.
هذه المدينة المنورة، مدينة الحبيب صلى الله عليه وسلم، وبجنبها بيت الله الحرام ومهبط الرسالة.
हज़ा अल मंसूरी। दोस्तों हज़ा का ताल्लुक यूनाइटेड अरब इमारात से है। ये यूएई के पहले ऐसे शख्स हैं जिन्होंने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन का विजिट किया है। असल में हाजा यूएई एयरफोर्स के फाइटर पायलट थे, लेकिन मोहम्मद बिन राशिद स्पेस सेंटर ने इन्हें स्पेस मिशन के लिए चूज कर लिया और 2018 में ट्रेनिंग करके ये इमारात के पहले astronaut बन गए थे। सितंबर 2019 में एम एस फिफ्टीन स्पेस क्राफ्ट के जरिए हाजा को खला में भेजा गया था। इनके साथ रशिया और नासा के एक्सपर्ट astronauts भी मौजूद थे। वेल जब हाजा स्पेस में पहुंचे तो इनका कहना था कि ये थकावट के बावजूद सो नहीं पा रहे थे क्योंकि वहां जीरो ग्रेविटी थी और समझ नहीं आती थी कि इंसान किस तरफ सोए। एनीवे इन्हें जो स्पेस में रूम दिया गया था उसमें एक बड़ी सी विंडो थी जिससे ये पूरी दुनिया का नज़ारा ले सकते थे। खैर हाजा ने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में आठ दिन स्पेंड किए। स्पेस में स्टे के दौरान इन्होंने अपनी टीम के साथ मिलकर ग्रेविटी पर 16 मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट्स किए थे और इनकी वीडियोस भी बनाई थी। इसके अलावा इन्होंने वीडियो बनाकर स्पेस स्टेशन की सारी डिटेल्स अरबी में बताई थी ताकि अरब के लोगों को पता चल जाए कि लोग स्पेस में जाकर कैसे रहते हैं। एनीवे इनका ये ट्रिप किसी एडवेंचर से कम नहीं था।
अब्दुल अहद मोमन। दोस्तों अब्दुल अहद का ताल्लुक अफगानिस्तान से है और ये दुनिया के वो वाहिद पठान हैं जो कि space में जाकर रह चुके हैं। अहद बेसिकली एक पायलट थे, लेकिन 1988 में इन्हें सोवियत यूनियन की तरफ से मीर space स्टेशन पर जाने के लिए सेलेक्ट किया गया था। 29 अगस्त 1988 को अहद दो और astronauts के साथ खला में जाने के लिए रवाना हुए थे। वेल, आपको जानकर प्राउड फील होगा कि अहद ने space में जाकर बाकायदा कुरान मजीद की तिलावत की थी और जब ये तिलावत कर रहे थे तो इनके फेलो astronaut ने इन्हें पकड़ कर रखा हुआ था ताकि ये उल्टा फ्लोट ना करें और कुरान की बेहुरमती ना हो। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि अहद ने गवर्नमेंट से परमिशन ली और space पर जाने से पहले अपने साथ अफगान की चाय भी लेकर गए थे। इवन इन्होंने space में जाकर पश्तो ज़बान का भी इस्तेमाल किया था और पश्तो लैंग्वेज को इन चंद ज़बानों में शामिल कर दिया जो कि space में जाकर बोली जा चुकी हैं। अब्दुल अहद ने space में जाकर आलमोस्ट नौ दिन स्पेंड किए थे और फिर ये ज़मीन पर वापस आ गए। जब ये space में मौजूद थे तो इन्होंने वहां से अफगानिस्तान की बहुत सारी पिक्चर्स ली थी और इन्हें अपने साथ ले आए। एनीवे, इनका ये एक्सपीरियंस वाकई में प्राइसलेस था।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी haider TV पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।